नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्यारे multipurpose channel PARIKSHA NIKETAN a unique journey of destination में। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हम लोग जो ctet का पेपर होता है उसमें जो Junior, Junior Level का जो पेपर में science के क्वेश्चंस आते हैं उनके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। और पिछली वाली वीडियो में हम लोगों ने 20 दिसंबर 2021 को जो पेपर हुआ था उसमें science के जो क्वेश्चन पूछे गए थे उनको समझा था। और आज हम आप, आपके लिए लेकर आए हैं 21 दिसंबर 2021 में जो पेपर हुआ था उनके क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। चलिए दोस्तों, तो बढ़ते हैं आज के अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन है हमारा क्या, ध्यान से देखिएगा। दो तार किसी विद्युत सेल के दो सिरों से संयोजित हैं। इन तारों को नीचे दिए गए द्रवों में से, यानी कि जो आपके ऑप्शन दिए हैं केरोसिन, आसुत जल और ये आपके चार लिक्विड दिए गए हैं, एक के बाद दूसरे में डिबोया गया है। तो किन प्रकरणों में यानी किस प्रैक्टिकल में जो दिक् सूचक सुई है, दिक् सूचक सुई का मतलब क्या होता है, आपकी जो मैग्नेटिक, अ, नीडल है वो क्या दिखाएगी, विक्षेपण को दर्शाएगी यानी कि मूवमेंट को दर्शाएगी। तो कभी-कभी क्या होता है, जो क्वेश्चन आपको हिंदी भाषा में समझ में नहीं आता तो आप उसको इंग्लिश का ट्रांसलेशन भी देख सकते हैं। Wires connected to the two ends of an electric cell are immersed in the following liquids, one after the other. In which of the following cases will the compass needle kept the hereby show deflection, यानी कि दिखाएगी, डिफ्लेक्शन दिखाएगी यानी मूवमेंट को दिखाएगी। तो पहले आपको क्वेश्चन के नेचर को समझना है। क्वेश्चन क्या है, कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि यहाँ पे मान लीजिए कोई ये लिक्विड रखा हुआ है, हमें नहीं पता ये लिक्विड किसका है, ये इसी को हमको क्या करना है, पता करना है। आपके पास एक ये बैटरी है, इसमें आपके दो तार जुड़े, जुड़े हुए हैं और इनको क्या करता है, वन बाई वन करके इनको इस, इस जो लिक्विड भरा हुआ है इसमें क्या किया जाता है, डिबोया जाता है। और अब आपसे ये पूछा जा रहा है कि जो मैग्नेटिक नीडल है वो कब क्या करेगी, डिफ्लेक्शन दिखाएगी यानी कि मूवमेंट को दिखाएगी। तो आपको ये पता होना चाहिए कि अगर आपको क्या करना है, किसी भी द्रव में, किसी भी लिक्विड में विद्युत धारा को प्रभावित करना है तो उसमें जो आयनों की सांद्रता होनी चाहिए, क्योंकि जो आपकी इलेक्ट्रिसिटी होती है वो किस पर निर्भर करती है, किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, आयनों की सांद्रता के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर अब हमको ये देखना है कि किसमें सबसे ज़्यादा आयन पाए जाते हैं। तो केरोसिन यानी कि जो मिट्टी का तेल होता है इसमें आयन, आयन नहीं पाए जाते। आसुत जल होता है, डिस्टिल्ड, अ, वाटर होता है, इसमें भी नहीं पाया जाता है। शर्करा का विलयन देखें अगर हम लोग तो इसमें आपके आयन पाए जाते हैं, लेकिन सर्वाधिक मात्रा में अगर आयन की बात करेंगे तो लवण का विलयन यानी कि ये वाला जो ऑप्शन होगा आपका, जिसकी लवण का मतलब होता है सॉल्ट सॉल्यूशन, और साल्ट का अगर आप केमिकल फार्मूला देखेंगे तो इसमें पाया जाता है NaCl, और Na में पॉजिटिव आयन होता है, क्लोरीन में नेगेटिव आयन होता है, और इसी कारण से इसके पास जो आपकी मैग्नेटिक नीडल रखी होगी वो विक्षेपण यानी कि मूवमेंट को दर्शाएगी। तो ऑप्शन जो हमारा थर्ड है वो बिल्कुल क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो आई थिंक आप लोगों को क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू है, ये वही इसका इंग्लिश का ट्रांसलेशन है। क्वेश्चन नंबर टू पे बात करते हैं।
क्या है? रबड़, वाहन और सेल रसायनों जैसे उद्योग हानिकारक गैस छोड़ते हैं जो अम्लीय वर्षा के लिए जिम्मेदार होती हैं। तो ये गैसें किन तत्वों के ऑक्साइड से बनती हैं? इसका मतलब क्या है? Industries like rubber industry, automobile industry and petrochemical industry release harmful gases responsible for acid rains, oxide of which elements make up these gases. अब अगर आप इस क्वेश्चन को समझेंगे, जैसे मान लो ये हमारी फैक्ट्रियाँ वगैरह लगी हुई हैं, क्या लगी हुई हैं भैया? फैक्ट्रियाँ। और आपको पता है इनसे क्या होता है? धुआं यानी कि पॉल्यूशन होता है, बहुत प्रकार की गैसेज निकलती हैं। तो स्पेशली जो यहाँ पे गैसेज निकलती हैं वो आपकी कौन कौन सी होती हैं? उसमें आपका आता है, एक तो आता है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड यानी एन ओ टू, और दूसरी स्पेशल गैस कौन सी होती है? एस ओ टू। और जब ये इन्वायरमेंट में जाती है तो ये किससे रिएक्शन करती है? एच टू ओ यानी कि पानी से रिएक्शन करती है। अब अगर आप ध्यान से देखेंगे, जब नाइट्रोजन डाइऑक्साइड पानी से रिएक्शन करेगी एच टू ओ से, तो निर्माण करेगी किसका? एच एन ओ थ्री, ठीक है। और इसी प्रकार से जब एस ओ टू आपका पानी से रिएक्शन करेगा तो ये निर्माण करेगा किसका? एच टू एस ओ फोर का, यानी कि सल्फ्यूरिक एसिड। तो H two S O four और एच एन ओ थ्री, ठीक है। अब ये क्या कर रहे हैं, यही आपके दो वो एली आपके लिक्विड होते हैं जो एसिड रेन के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, जैसा कि आप लोग जानते हैं, ठीक है। तो आप ध्यान से देखिएगा यहाँ पे कौन सा एक एलिमेंट आया, सल्फर का आया, दूसरा यहाँ पे किसका आया, नाइट्रोजन का आया। तो आप यहाँ पे ऑप्शन चेक करेंगे, हाइड्रोजन और कार्बन का आया, जी नहीं, कार्बन और नाइट्रोजन का आया, जी नहीं, नाइट्रोजन और सल्फर, ये बिल्कुल सही है, नाइट्रोजन का भी आया और सल्फर का भी आया, तो ऑप्शन जो हमारा सी हो जाएगा वो करेक्ट हो जाएगा। यहाँ तक आई थिंक आप लोग कोई दिक्कत नहीं आ रही होगी, बढ़िया क्वेश्चन है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है। किसी दो लीटर धारिता के जार में 500 सौ एम एल सरसों का तेल भरा हुआ है, तेल द्वारा लगाए जाने वाला दाब किस दिशा में होगा? अब सबसे देखो आपको क्या करना है, यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो आपको कंफ्यूज कर रहा है, आपको बिल्कुल बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पे उन्होंने दो लीटर दे दें, चाहे दस लीटर दे दें, चाहे पाँच सौ एम एल दे दें, कुछ भी आपको दे दें, आपको ये पूछा गया कॉन्सेप्ट देखो कि जो आपका दाब है वो किस दिशा में काम करेगा। तो तुरंत आपको दिमाग में आना चाहिए एक नियम था किन का, याद करिए ज़रा ध्यान से, वो आपका था पास्कल का नियम। किसका नियम था भैया? पास्कल। तो पास्कल के नियम के अनुसार उन्होंने एक प्रैक्टिकल बताया हुआ था। जैसे उन्होंने क्या किया था, एक इस प्रकार का बॉक्स लिया हुआ था जिसमें चार पिस्टन लगे हुए थे चारों डायरेक्शन में, ठीक है। यहाँ पर इस प्रकार ये भी पिस्टन लगा हुआ था और चारों साइड से आपका खुला हुआ था, ठीक है। अब यहाँ पे इन्होंने क्या भर दिया था, लिक्विड भर दिया था और ये पिस्टन लगा दिए थे इस प्रकार से, यहाँ पर भी आपका पिस्टन लगा दिया था और यहाँ पर भी लगा दिया था। अब इसका रिजल्ट उन्होंने क्या कहा कि जब यहाँ पर फोर्स अप्लाई किया, जितने न्यूटन का फोर्स अप्लाई किया, तो जो आपके ये वाला पिस्टन जो अलग डायरेक्शन में है, ये वाला पिस्टन जो कि अलग डायरेक्शन में, ये वाला, तीनों में उसका इफेक्ट देखने को मिला, जबकि फोर्स लगाया गया केवल इस डायरेक्शन में, लेकिन जो द्रव ने फोर्स लगाया इधर भी लगाया, इधर भी लगाया और इधर भी लगाया। तो इससे क्या बात प्रूफ होती है कि अगर आप किसी बंद बर्तन में आप क्या कर रहे हैं, द्रव पर आप फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, तो उस पर जो लगने वाला फाइनल बल होगा वो सभी दिशाओं में काम करेगा। तो ऑप्शन सी हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। ये आपका उसका इंग्लिश ट्रांसलेशन है।
जिसको हिंदी में दिक्कत होती है वो इंग्लिश ट्रांसलेशन भी देख सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर है हमारा, ध्यान से पढ़िए क्या लिखा हुआ है। जब प्रकाश वायु से जल में क्या करता है, गति करता है या गमन करता है, तो प्रकाश के लिए नीचे दिया गया कौन सा कथन सत्य होगा। अब यहाँ पे पढ़ना है आपको, इसके वेग में वृद्धि होती है, इसकी आवृत्ति में वृद्धि होती है, इसकी तरंग दैर्ध्य और आवृत्ति दोनों में वृद्धि होती है, इसकी तरंग दैर्ध्य और वेग दोनों क्या हो जाते हैं, कम हो जाते हैं। अब जरा ध्यान से आप क्वेश्चन समझेंगे कि क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन आपसे ये कह रहा है कि जब एक माध्यम जो आपकी, जैसे ये आपका कोई मीडियम है, यहाँ से कोई प्रकाश की किरण आपकी यहाँ से आती है, ठीक है, और ये आपका ऐसा मीडियम है जिस, जैसे ये मान लिया एयर है आपका, और ये मान लिया आपका क्या है, पानी है, यानी कि वाटर है, यहाँ पे पानी भरा हुआ है। तो जब कोई प्रकाश की किरण आएगी और जब एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करेगी तो इसका जो मार्ग है वो सीधा जाना चाहिए था, वो सीधा ना जा करके क्या करेगा, हो सकता है ऊपर भी चला जाए, हो सकता है नीचे चला जाए। तो ये डिपेंड करता है कि सघन जो कि आपका एयर है और ये आपका जो पानी है, तो आपको ये देखना पड़ेगा कि सघन माध्यम से विरल माध्यम में आ रही है या विरल माध्यम से सघन माध्यम में आ रही है। खैर उसको बाद में समझेंगे। आपकी जब कोई प्रकाश की किरण है एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है और यहाँ पर हम इसको क्या मानते हैं, ये आपका अभिलंब है, क्या भैया अभिलंब है, जो कि जो कि 90 डिग्री पे होता है। तो अभिलंब से या तो किरण क्या हो जाएगी, पास की ओर आएगी, या तो किरण कहाँ चली जाएगी, दूर की ओर चली जाएगी। और जब भी आपकी कोई प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो इसके वेग में परिवर्तन होता है, ये बात बिल्कुल सही है, ठीक है। और इसकी तरंग दैर्ध्य इसमें भी परिवर्तन होता है, वेग में भी परिवर्तन होता है और तरंग दैर्ध्य में भी परिवर्तन होता है, लेकिन इसका जो आपका आवृत्ति होता है इसमें कोई भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता। ये आपको ध्यान रखने वाली बात है कि आवृत्ति में किसी प्रकार का चेंजमेंट नहीं आएगा, ठीक है। अब ऑप्शन को पढ़ेंगे, ऑप्शन में क्या कह रहा है। ऑप्शन में ये कह रहा है कि जब प्रकाश किरण वायु से जल में आ रही है, वायु, और ये आपका क्या लिखा हुआ है, जल, तो आपको पहले तो ये पता होना चाहिए कि जो वायु है वो आपका सरल माध्यम है या फिर आपका विरल माध्यम है। तो आपको जानना पड़ेगा कि जो वायु है ये आपका विरल माध्यम है और जो आपका वाटर है वो कि आपका कौन सा माध्यम है, सघन माध्यम है। तो इसके लिए आपकी जो तरंग दैर्ध्य है और जो वेग है, क्योंकि विरल से विरल में क्या होता है, प्रकाश की गति ज़्यादा होती है, तरंग दैर्ध्य भी क्या होती है, ज़्यादा होती है, लेकिन जब विरल से सघन में आएगी तो डेफिनेटली इसका जो वेग है वो भी कम, वो भी स्लो हो जाएगा, वो भी कम हो जाएगा, और जो तरंग दैर्ध्य, ठीक है, वो भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो अब हमको ऑप्शन को पढ़ना है। इसके वेग में वृद्धि होती है, बिल्कुल गलत बात है। इसकी आवृत्ति में, आवृत्ति में तो वृद्धि वैसे भी नहीं होती, तो ये भी गलत है। इसकी तरंग दैर्ध्य आवृत्ति दोनों में वृद्धि होती है, जी नहीं। अगर सघन से विरल माध्यम में जाता तो फिर इसमें ये आपका सही हो जाता, लेकिन क्वेश्चन पूछा गया कि विरल से सघन में आना है तो तरंग दैर्ध्य और वेग दोनों ही कैसे हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। तो ऑप्शन डी हमारा सही है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ, ये उसका इंग्लिश ट्रांसलेशन है। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, ध्यान से पढ़िएगा।
अंजना ने दो समान आकार के दो गुटके लिए हैं, गुटके मतलब बॉक्सेस। इनमें से एक एल्यूमिनियम का है और दूसरा किसका है, लेड का है। उसने इन्हें एक एक करके जल में डुबोया है। तो नीचे लिए गए लिखे कथनों में से कौन सा सही है? सिंपल क्वेश्चन है, इसमें ज़्यादा ट्रांसलेशन की दिक्कत नहीं है, फिर भी देख लीजिए। Anjana takes two blocks of identical size, one is made of aluminium and another is made of lead. ठीक है, she submerge them one by one in water, which of the following statement is true. देखिए ज़रा ध्यान से। अब यहाँ पर ये मान लिया, ये आपका दो लिक्विड के हमने बॉक्स मान लिए, यहाँ पर ये आपका पानी भरा हुआ है, ठीक है, और एक जो उसका गुटका है, जो आपका बॉक्सेस है, वो आपका किसका है, एल्यूमिनियम का है, और दूसरा जो बॉक्स है आपका वो किसका है, लेड यानी पीबी इसका है। अब ये क्या कर रहा है, नीचे से क्या कर रही है वो, यानी कि ऊपर से फोर्स लगा रही है कहाँ की ओर, नीचे की ओर। और जैसा कि आप जानते हैं कि जो आर्किमिडीज का प्रिंसिपल है, आर्किमिडीज के प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग कि जब कोई वस्तु आप नीचे की ओर धकेलेंगे तो वह अपने भार के बराबर क्या करती है, पानी को हटाती है। जब भार के बराबर पानी को हटाती है तो नीचे की ओर ये फोर्स लग रहा है, लेकिन पानी क्या करता है, उसको ऊपर धकेलने का प्रयास करता है। किस बल के कारण, उत्प्लावन बल के कारण। उत्प्लावन बल के कारण पानी क्या करता है, उनको ऊपर ढकेलने का प्रयास करता है। तो आप कोई भी वस्तु लें, चाहे वो किसी भी मेटल की बनी हो, चाहे एल्यूमिनियम हो चाहे पीबी हो, तो इसमें जो आपका उत्प्लावन बल है वो समान प्रकार से कार्य करेगा। तो यहाँ पे आप आपको ऑप्शन पढ़ना है, एल्यूमिनियम पर कार्यरत उत्प्लावन बल लेड पर कार्यरत उत्प्लावन बल के कम होगा, जी नहीं, बराबर काम करेगा। तो बराबर वाला केवल और केवल सी ऑप्शन दिख रहा है, तो यही हमारा सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। क्या है क्वेश्चन नंबर सिक्स, देखिए, पुष्पों के जनन अंगों के बारे में नीचे दिए गई सूचनाओं के आधार पर ए बी सी की आपको पहचान करनी है। और यहाँ पे ए और बी सी और तीनों स्टेटमेंट दिए गए हैं, आपको पता होना चाहिए क्या है। तो ये फूल के बारे में कहा गया है, तो उसको समझने से पहले जैसे यहाँ पे कुछ ऐसे शब्द हैं जो आपको हो सकता है हिंदी में दिक्कत दे, जैसे लिखा हुआ है जनन ग्रंथि, इसमें एक से अधिक बीजांड पाए जाते हैं, आप इनको इंग्लिश में क्या कहते हैं, नर जनन अंग, मादा जनन अंग, स्त्री केसर, अंडाशय, परागकोश, ये सारी चीज़ें आपको क्या करनी पड़ेंगी, पहले समझनी पड़ेंगी। अब अगर ध्यान से देखें यहाँ पे, based on the information given below about the reproductive parts in flowers, identify A, B and C. अब यहाँ पे पढ़ना है आपको, जैसे ये आपका मान लो फ्लावर है, हम यहाँ पे फ्लावर बना दे रहे हैं, ये आपका मान लिया पेड़ जैसा लग रहा है, ये फ्लावर है, ठीक है। अब फ्लावर में आप देखेंगे ध्यान से, ये इस प्रकार से कुछ क्या होते हैं, निकले होते हैं पॉइंट्स टाइप में, ये इस प्रकार से होते हैं, ठीक है। अब सबसे पहले यहाँ पे कहा गया है reproductive gland containing one or more ovules. तो जो ओव्यूल्स हैं ये आपके ओवेरी में पाए जाते हैं। कहाँ पाए जाते हैं? अंडाशय में पाए जाते हैं। जो बीजांड हैं आपके किसी भी फूल के, वो आपके कहाँ पाए जाएंगे? ओवेरी में पाए जाएंगे, यानी कि अंडाशय में पाए जाएंगे। तो ए वाला आपको क्या देखना है? ओवेरी देखना है। ए आपका क्या है? ओवेरी है। आगे पढ़िएगा, male reproductive part of the flower. Flower का जो मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है, जिनको हिंदी में क्या कहते हैं? पुंकेसर कहते हैं। क्या कहते हैं भैया? पुंकेसर कहते हैं। और यही आपके जो इंग्लिश में, इंग्लिश में इनको कहा जाता है स्टामेन।
ये आपके स्टामेन होते हैं, यानी बी वाला पार्ट आपका क्या कहलाएगा, स्टामेन कहलाएगा। और अब बात करते हैं C, female reproductive part of flower, जो आपका फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है, ठीक है, जहाँ से आपका स्टामेन अंदर जाता है, इसी को क्या कहा जाता है, पिस्टिल कहते हैं। क्या कहते हैं, पिस्टिल। और इन्हीं को अगर हम हिंदी में बात करें, इन्हीं को कहा जाता है स्त्री केसर। ठीक है दोस्तों, अब अगर आप ध्यान से देखें ऑप्शन क्या है, ए आपका था ओवरी, तो आप किसी भी ऑप्शन में देखें ए क्या ओवरी है, जी नहीं। आई थिंक यहाँ पे तीन ही ऑप्शन लिख पाए, चौथा ऑप्शन आप यहाँ पे लिख सकते हैं। चौथा ऑप्शन आपका हो जाए, ए वाला जो पार्ट है वो आपका ओवरी कहलाएगा, बी वाला आपका जो पार्ट है वो आपका क्या कहलाएगा, स्टामेन कहलाएगा, और जो सी वाला है उसको क्या कहेंगे, पिस्टिल कहेंगे। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है हमारा कौन सा है, आई थिंक ये सातवां क्वेश्चन है हमारे पास। हम्म, हाँ ठीक है, देखिए निम्न में से कौन सी अवस्थाएँ हैं जिनमें चक्रवात बन सकता है। तो आपको सिंपल सी पता है कि जब लो लो एयर प्रेशर, सीधा सीधा आप दिमाग में ये रखिए कि आपका जो चक्रवात है यानी कि जो साइक्लोन है कब बनेगा, जब आसपास के वातावरण का जो एयर प्रेशर है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। अब आप क्वेश्चन पढ़ें ध्यान से, और जो आपकी हवाएँ हैं वो क्या करें, हाई स्पीड से घूमें, आपका जो प्रेशर है वो क्या हो, लो हो, एयर प्रेशर लो हो, लेकिन जो हवाओं का मूवमेंट हो वो बहुत ज़्यादा हो। अब ऑप्शन पढ़िए, निम्न दाब यानी कि लो प्रेशर का निकाय जिसके चारों ओर निम्न वेग की पवनें परिक्रमा करती हैं, मतलब कि यहाँ पे प्रेशर भी लो है और जो हवा मूव कर रही है वो भी लो है, तो यानी ये ऑप्शन तो गलत है। उच्च दाब का निकाय जिसके चारों ओर निम्न वेग की परिक्रमा करती है, ये भी गलत है। निम्न दाब का निकाय जिसके चारों उच्च वेग की परिक्रमा करते हैं, ये देखो मैंने अभी अभी आपको बताया कि प्रेशर कैसा होना चाहिए, लो होना चाहिए, लेकिन जो हवाओं की गति है वो कैसी होनी चाहिए, हाई होनी चाहिए, तो ऑप्शन जो हमारा सी है वो सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, ये उसका इंग्लिश ट्रांसलेशन है। क्वेश्चन नंबर आठ है हमारा, क्या है देखिए ध्यान से, नीचे दिया गया कौन सा पर्यावरणीय कारक बाष्पो बाष्पोत्सर्जन की दर की दर को सबसे अधिक प्रभावित करता है। बाष्पोत्सर्जन क्या होता है, ये होता है आपका ट्रांसपिरेशन, जो कि किसमें होता है, प्लांट्स में होता है, और प्लांट्स के कहाँ पर होता है, पत्तियों में होता है, ठीक है, लीव्स में। देखो ध्यान से, अब कौन सा ऐसा फैक्टर है जो बाष्पोत्सर्जन की दर को सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है, तो सूर्य के प्रकाश की मात्रा, जैसे मान लो ये हमारी पत्ती है, ये पत्ती है, और आपको पता है पत्ती में छोटे छोटे रंध्र छिद्र पाए जाते हैं नीचे की ओर, अपोजिट साइड अगर यहाँ पे देखेंगे ध्यान से, जिनको कहा जाता है स्टोमेटा। क्या कहते हैं, स्टोमेटा, और इन्हीं को हिंदी में कहते हैं रंध्र छिद्र। ठीक है, और इन्हीं से क्या होता है कि बाष्पोत्सर्जन की जो प्रक्रिया है वो कंप्लीट होती है। तो अब ये पूछा कि जो बाष्पोत्सर्जन होता है यानी कि प्लांट की पत्तियों से पानी के निकलने की जो प्रक्रिया होती है वो किस मीडियम में, किस इन्वायरमेंट में सबसे ज़्यादा होती है, कौन सा सबसे प्रभावित है। सूर्य के प्रकाश की मात्रा, जैसे यहाँ पे सूर्य है तो बाष्पोत्सर्जन तो होगा, ये बात बिल्कुल सही है, लेकिन सबसे अधिक की बात पूछी गई थी आपसे।
आपेक्षिक आर्द्रता, आपेक्षिक आर्द्रता को कहा जाता है रिलेटिव ह्यूमिडिटी। क्या बोलते हैं इसको? Relative humidity. आपने अक्सर देखा होगा जब एनवायरनमेंट में ज़्यादा ह्यूमिडिटी होती है यानी कि नमी होती है तो अक्सर आपको चिपचिपा सा महसूस होता है, होता है कि नहीं होता है? तो चिपचिपा सा महसूस होता है क्योंकि उस समय जो प्लांट्स वगैरह होते हैं ये भी क्या करते रहते हैं, पानी का उत्सर्जन ज़्यादा मात्रा में करते हैं, अपने बाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया ज़्यादा मात्रा में करते हैं। तो टेम्परेचर भी हो गया क्योंकि सूर्य के प्रकाश की मात्रा थी, और भौम जल स्तर, पानी जितना ज़्यादा नीचे भरा होगा वो भी क्या करेगा, आपका ट्रांसपिरेशन कराएगा। तो चारों ही फैक्टर ट्रांसपिरेशन के हैं, चारों ही फैक्टर से ये पता होता है कि बाष्पोत्सर्जन होगा, लेकिन सबसे ज़्यादा जो हम लोगों को भी क्या करता है, इफेक्ट कर देता है, इंसान की जो लाइफ होती है उसको भी इफेक्ट कर देता है। कैसे? हम लोग को भी चिपचिपापन महसूस होने लगता है। तो आपेक्षिक आर्द्रता यानी रिलेटिव ह्यूमिडिटी एक सबसे बड़ा फैक्टर है किसके लिए, बाष्पोत्सर्जन के लिए। ठीक है दोस्तों, तो आई थिंक समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ, ध्यान से पढ़िए क्या है नाइन नंबर। हरी रेफ्रिजरेटर में से, हरी एक कोई व्यक्ति है जो रेफ्रिजरेटर में से यानी फ्रिज में से रात भर रखी गई पानी से भरी दो बोतलें, जिनमें से एक कांच की है और दूसरी किसकी है, प्लास्टिक की है। ध्यान से देखना क्वेश्चन क्या है, रात भर रखी है मतलब दोनों का टेम्परेचर लगभग समान ही होगा। बाहर निकालता है, इसके पश्चात तुरंत ही वह प्लास्टिक की बोतल के पानी में थर्मामीटर डालता है और उसका ताप 10 डिग्री सेल्सियस मेजर करता है। तो कांच की बोतल में भरे पानी का संभावित ताप क्या होगा? जैसा कि यहाँ पे एक स्टेटमेंट लिखा हुआ है, क्या रात भर से दोनों बोतलें कहाँ पे रखी हुई हैं, फ्रिज में रखी हुई हैं। और रात भर से जब दोनों बोतलें पानी फ्रिज में रखी हुई हैं, आपको पता है फ्रिज का एक आइडेंटिकल टेम्परेचर होगा, जिसके अनुसार अगर देखा जाए, हाँ मैं ये बात आपसे बिल्कुल एग्री करता हूँ कि एक जो आपकी पानी की बोतल है जो कि किसकी बनी हुई है, कांच की बनी हुई है, और दूसरी आपकी किसकी है, प्लास्टिक की बनी हुई है। ठीक है, तो अगर इनको अलग अलग आइडेंटिकल टेम्परेचर में काफ़ी लंबे समय तक रखते हो, डेफिनेटली कांच का पानी थोड़ा देर ठंडा रहेगा, प्लास्टिक का जल्दी आपका गर्म होना लगेगा। लेकिन यहाँ पे तुरंत उसने क्या किया है, देखो यहाँ पे बट तुरंत भी लिखा हुआ है, दोनों में जब उसने थर्मामीटर डाला तो इसका मतलब रात भर जब बोतल रखी है तो दोनों का टेम्परेचर लगभग इक्वल हो चुका होगा। तो जब उसने प्लास्टिक की बोतल में टेन डिग्री दिखा रहा तो लगभग जो कांच की बोतल है उसमें भी टेन डिग्री टेम्परेचर ही आएगा। तो ऑप्शन जो हमारा सी है वो करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। क्या है, निम्न कथनों को पढ़िए और सही विकल्प का चयन कीजिए। ठीक है, पहला स्टेटमेंट क्या लिखा हुआ है, हथौड़े से आघात किए जाने पर द्रव से भरे बर्तन की अपेक्षा एक खाली बर्तन अधिक प्रबल ध्वनि उत्पन्न करता है। और इसका रीजन क्या बताया इन्होंने, बर्तन में भरे द्रव के घनत्व की अपेक्षा वायु का घनत्व क्या होता है, कम होता है। इंग्लिश में पढ़ेंगे इसको। An empty vessel produce a louder sound than a vessel filled with a liquid when struck with a hammer. The density of air is less than the density of liquid contained in the vessel. Question समझो, जैसे मान लो हमारे पास ये दो थाली हैं, ठीक है, ये हमारी जो थाली है इसमें क्या भरा हुआ है, मान लो एक, एक में भरा हुआ है पानी और दूसरी आपकी थाली है जो क्या है एम्प्टी है, मतलब पूरी तरीके से खाली है।
अब क्या हुआ है, यहाँ पे हथौड़े से क्या किया जा रहा है, बार किया जा रहा है, इस पर भी हथौड़े से बार किया जा रहा है, इस पर भी। तो ये कहा गया पहला स्टेटमेंट में कि द्रव से भरे बर्तन की अपेक्षा जो खाली बर्तन होगा इसमें क्या होगी, साउंड जो आपकी जनरेट होगी वो ज़्यादा मात्रा में होगी, और यहाँ पे जो साउंड होगी वो क्या होगी, कम मात्रा में होगी, क्योंकि इसमें पानी भरा हुआ है। और इसका रीज़न क्या है कि जो आपका लिक्विड भरा हुआ है इसकी जो डेंसिटी है वो एयर की डेंसिटी से क्या है आपकी कम है, ठीक है। तो इस कारण से ये भी एक रीज़न होगा, क्योंकि ये उसको रोकने का प्रयास करेगा, उसकी साउंड को रोकने का प्रयास करेगा, क्योंकि यहाँ पे जो हैमर है वो डायरेक्ट मेटल से टकरा रहा है, और यहाँ पर मेटल पे टकराने से पहले उसको क्या करना है, वाटर से टकराना पड़ रहा है, उसके बाद मेटल तक पहुँचा है। तो डेफिनेटली इसकी साउंड क्या होगी, कम होगी, और एयर वाले जो आपका खाली है उसकी साउंड ज़्यादा होगी। तो आपका स्टेटमेंट भी सही है और इसकी जो लेकिन रीजन पूछा गया है, हाँ रीजन भी बिल्कुल सही है, तो पहला ये सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट। ये क्वेश्चन कौन सा था, अ, अगला ये टेन क्वेश्चन था। अगले क्वेश्चन इलेवन पे चलते हैं। देखिए इलेवन नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा मिश्रणों के समुच्चय को निरूपित करता है? भैया क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना, यहाँ पे सेट की बात हो रही है। सेट, सेट का मतलब क्या होता है, समुच्चय। आपने जब समुच्चय पढ़े होंगे तो समुच्चय में क्या होता है, इस प्रकार से ऐसे ये मंजिला वाला ब्रैकेट लगाते हैं और चीज़ों को कॉमा लगा करके लिखते चले जाते हैं। बस इतना ध्यान रखना होता है कि कोई भी चीज़ रिपीट नहीं होती है, इसमें रिपीटिशन नहीं होता। जब भी सेट की बात करेंगे, सेट थ्योरी की बात करेंगे, समुच्चय की बात करेंगे, कोई भी चीज़ रिपीट नहीं होगी। तो अब आपको ये जो कंपोनेंट दिए गए हैं, जैसे वायु है, शर्करा, दूध, कार्बन डाइऑक्साइड, समुद्र का जल, वही सारे कंपोनेंट्स अलग-अलग आपके बनाए गए हैं, लेकिन आपको क्या करना है, रिपीट नहीं करना। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, जो एक कंपोनेंट होता है, जैसे मानो यहाँ पे मैंने लिख दिया आइस यानी कि बर्फ़, और यहाँ पे मैंने लिख दिया वाटर, ठीक है, यहाँ पे मैंने लिख दिया वेपर। तो क्या ये बताइए जो आपका समुच्चय होगा उसमें क्या ये तीनों पॉसिबल है आना? बिल्कुल नहीं है, गलत हो जाएगा। क्योंकि एक्चुअली में जो आइस का कंपोनेंट है वो भी वाटर से बना हुआ है और वेपर इसके कंपोनेंट भी किससे बने हुए हैं, वाटर से बने हुए हैं। तो इनमें से किसी आप एक को रख सकते हैं सेट के अंदर, समुच्चय के अंदर। तो यही आपको चारों ऑप्शन में से ये देखना है कि कोई भी चीज़ रिपीट ना हो। ठीक है दोस्तों, अब बढ़ते हैं आगे। यहाँ पे देखो क्या और, और सारी चीज़ें आ भी जाएँ, ये भी एक इंपॉर्टेंट काम होता है। तो वायु, शर्करा, दूध, कार्बन डाइऑक्साइड और समुद्र का जल। ठीक है, यहाँ पे देखो वायु इसमें भी है, दूध इसमें भी है, साबुन का झाग। अब यहाँ पे देखो साबुन का झाग नहीं था, तो ये ऑप्शन एक चीज़ को खाली छोड़ रहा है, तो ये वाला तो हम नहीं लेंगे। ठीक है, आगे आ जाओ। जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, वायु तो इसमें भी था, मृदा इसमें भी था, समुद्र का जल इसमें भी था, और कार्बन डाइऑक्साइड। तो आपको पता होना चाहिए जो साबुन वगैरह का झाग बनता है, ये साबुन जो बनता है इसमें भी कार्बन के कंपोनेंट्स पाए जाते हैं, तो इसका भी कोई ना कोई कंपोनेंट आपका साबुन वाले पार्ट में आ जाएगा। ठीक है, दूध ऑलरेडी दिया गया है, समुद्र का जल ऑलरेडी दिया गया है, साबुन का झाग ऑलरेडी दिया गया है, और शर्करा, शर्करा एक्चुअली में क्या होती है, कार्बन और हाइड्रोजन के कंपाउंड से मिलकर बनती है। तो अगर कहीं ना कहीं दूध में ये सारी चीज़ें भी पाई जाएंगी आपकी। तो आप ये देख रहे हैं कि केवल और केवल अगर हम इसको सारी चीज़ें इरेज कर दें कि आपका जो ऑप्शन सेकंड है इसमें सारे वो कंपोनेंट्स हैं जो कि इन तीनों ऑप्शन में दिए गए चीज़ों को क्या करेंगे, रिक्वायरमेंट को पूरा करेंगे, इसीलिए इसको सेट के अंतर्गत रखा जाएगा। तो बढ़िया क्वेश्चन था ये आपका क्वेश्चन नंबर, अ, इलेवन।
ठीक है दोस्तों, तो आगे बढ़ते हैं, ऑप्शन बी इसमें करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे बढ़ते हैं। क्या है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व? ये भी बढ़िया क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़िएगा। नीचे दिए गए तालिका में तीन धातुओं को विभिन्न विलयनों से अभिक्रिया करने को करके दिखाया गया है और आपको बताना है निम्न में से कौन सी धातुएँ ए, बी और सी की अभिक्रियाशीलता का सही क्रम होगा। क्वेश्चन ध्यान से पढ़िए। Following tables represent the type of reaction of three metals with various solution. यानी एक मेटल ए है, एक मेटल बी है, एक मेटल सी है। आपको क्या करना है कि इनकी जो order, correct order of reactivity of metals, किससे ज़्यादा आपका क्या होगा, रिएक्ट करेगी मेटल। तो अगर एक कोई मान लो मेटल ए है, जब उसकी रिएक्शन आयरन सल्फेट से कराई जाती है, किससे कराई जाती है, आयरन सल्फेट से कराई जाती है, तो कोई भी रिएक्शन नहीं होती है। अच्छा, उसके बाद जब उसका जो अगली रिएक्शन है वो जब किससे कराई जाती है, कॉपर सल्फेट से यानी सी यू एस ओ फोर से कराई जाती है, तब डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होती है, यानी कि विस्थापन अभिक्रिया होती है कि एक जो आपका एलिमेंट है वो दूसरे को विस्थापित कर देगा। और जब जिंक सल्फेट से क्रिया कराई जाती है तो पता ही नहीं चलता क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। ठीक है, अब बी वाली जो अगला है ये क्या करता है, ये आयरन सल्फेट से कोई रिएक्शन नहीं कर रही है और जो तुम्हारा कॉपर सल्फेट से भी कोई रिएक्शन नहीं कर रही है और इसके अलावा जिंक सल्फेट से भी कोई रिएक्शन नहीं कर रही। तो डेफिनेटली ये हम कह सकते हैं कि रिएक्टिविटी के आधार पर देखा जाए तो जो बी वाला होगा ये सबसे लास्ट में आएगा, क्योंकि ये किसी भी प्रकार के जो आपके सॉल्यूशन दिए गए हैं उनसे रिएक्शन नहीं कर रहे, तो बी वाला सबसे लास्ट में आएगा। तो आप अगर रिएक्टिविटी के आधार पर देखें तो बी सबसे लास्ट में, तो बी सबसे लास्ट में केवल ए में है और आपका सी में है। तो आपको क्या करो, ये बी और सी दोनों ऑप्शन को काट दो। आगे बढ़ते हैं। उसके बाद अगर आप ध्यान से देखेंगे, अब हमारे पास बचा हुआ है ए वाला, इसमें आयरन सल्फेट से कोई रिएक्शन नहीं हो रही है, ठीक है, और उसके बाद जो कॉपर सल्फेट से इससे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो रही है। ठीक है दोस्तों, तो अगर आप और यहाँ पे इसको देखेंगे किस वाले, सी वाले को, इसमें आयरन सल्फेट से डिस्प्लेसमेंट यानी विस्थापन अभिक्रिया हो रही है और कॉपर सल्फेट से पता नहीं चल रहा है क्या हो रहा है, और जिंक सल्फेट से अगर हम देखा जाए इससे भी कोई रिएक्शन नहीं हो रही है। ठीक है दोस्तों, लेकिन फिर भी आप अगर ध्यान से देखें कि आयरन सल्फेट जो कि एक हाईली रिएक्टिव एलिमेंट सॉल्यूशन के अंतर्गत आता है, इससे जो क्या करेगा, अभिक्रिया करेगा, वो मोस्टली ज़्यादा रिएक्टिव होगा। तो इससे अभिक्रिया केवल और केवल सी वाला मेटल कर रहा है, तो यानी सी सबसे क्या होगा, सबसे ज़्यादा रिएक्टिव के अंतर्गत आएगा, तो ये हो जाएगा। अब बचा आपका कौन सा, ए। तो इस तरीके से ये वाला जो क्रम होगा ऑप्शन ए को मैच कर रहा है, ये सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, बढ़िया क्वेश्चन था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ। क्या है क्वेश्चन नंबर थर्टीन? ऐसे ही पूरे तीस क्वेश्चन आपको ध्यान से देखने हैं और अगर आपको वास्तव में भी ये जो मेहनत है वीडियो को आपको अच्छी लग रही है, हो सकता है इससे आपको बहुत हेल्प मिले आपके आने वाले अपकमिंग एग्जाम्स में, तो बिल्कुल वीडियो को लाइक करें और आगे अपने जो आपके दोस्त CTET का एग्जाम दे रहे हैं उनको ये वीडियो आप बिल्कुल फॉरवर्ड कर सकते हैं। और अगर आप हमारे चैनल पर बिल्कुल नए आए हैं तो हमारे साथ जुड़ करके हमारे परिवार को बड़ा बनाएं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। क्या है, नीचे दिया गया कौन सा कथन किसी ज्वाला के सबसे बाह्यतम क्षेत्र अर्थात नीले क्षेत्र के से संबंधित नहीं है। क्वेश्चन आपको क्या करना पड़ेगा, बहुत ध्यान से समझना पड़ेगा कि क्वेश्चन क्या कह रहा है। इंग्लिश की टर्मिनोलॉजी पे चलेंगे।
Which of the following statement is correct regarding the temperature of the blue zone, the outermost zone of the flame? तो यहाँ पे पहले पूरा फ्लेम का स्ट्रक्चर समझना पड़ेगा। देखिए फ्लेम का स्ट्रक्चर कैसा होगा। जैसे मान लो ये हमारे पास कैंडल है, ठीक है दोस्तों, ये हमारे पास, एक मिनट, ये कैंडल है, ठीक है, ये कैंडल है जिस प्रकार से जल रही है, हम्म, ठीक है, ये हमारी कैंडल है। ओके दोस्तों, अब यहाँ पर अगर देखें तो सबसे जो ऊपर वाला पार्ट होता है, जो कि सबसे गर्म पार्ट होता है, यानी हॉटेस्ट पार्ट, ये वाला हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर जो ये नीचे वाला ये मोल्टन बैग्स होती है जो कि आपकी पिघल रही होती है मोमबत्ती, ठीक है। और यहाँ पर जो बीच वाला हिस्सा होता है, ये वाला हिस्सा, ये वाला, यहाँ पे इसको कहा जाता है मॉडरेटली हॉट, यानी कि बिल्कुल मीडियम में, ज़्यादा गर्म नहीं होता है, मॉडरेट होता है, ठीक है। तो ये वाला बीच वाला हिस्सा हो गया। अब यहाँ पे जो सबसे नीचे वाला हिस्सा होता है, ये वाला, ये इसको कहा जाता है लीस्ट हॉट, ये सबसे कम क्या होता है, गर्म होता है। तो आप अगर ध्यान से देखेंगे तो जो फ्लेम होती है, सबसे ऊपर वाला जो पार्ट है सबसे ज़्यादा गर्म, बीच वाला उससे कम, और सबसे जो नीचे वाला पार्ट होता है ये सबसे कम होता है। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन को ज़रा ध्यान से देखिएगा कि बाह्यतम क्षेत्र अर्थात नीले क्षेत्र, यानी बाह्यतम क्षेत्र यानी इस हॉटेस्ट वाले पार्ट की हो रही है, के बारे में कहिए क्या सही है। इसका ताप मापा नहीं जा सकता, भैया बिल्कुल माप सकते हैं, क्यों नहीं माप सकते हैं। इसका ताप लगभग 100 डिग्री सेल्सियस होता है। 100 डिग्री सेल्सियस आगे पढ़ेंगे, 100 डिग्री सेल्सियस पे क्या होता है, चीज़ें आपका उबलना स्टार्ट करती हैं, बॉइलिंग पॉइंट होता है पानी का, ठीक है। इसका ताप 100 डिग्री सेल्सियस से बहुत अधिक होता है, इसका ताप 10 डिग्री सेल्सियस से कम होता है। तो आपने मैं आपको वैसे मैंने अभी बताया कि लीस्ट जो हॉट है वो तो नीचे वाला पार्ट होता है, इसमें ऊपर वाले की बात हो रही थी, ये तो गलत हो जाएगा। और अगर कोई ज्वाला नीले प्रकाश के साथ जल रही है तो डेफिनेटली उसका टेम्परेचर केवल 100 नहीं होगा। जब आपके यहाँ गैस की फ्लेम जलती है तो उसका टेम्परेचर 100 नहीं होता, 100 से कहीं ज़्यादा होता है। तो आप यहाँ पे ऑप्शन सी की ओर जा सकते हैं, ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 14 ध्यान से पढ़िएगा क्या लिखा हुआ है। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प धातुओं के गलनांक का गलनांक का बढ़ता हुआ क्रम दर्शाता है? मतलब गलनांक का मतलब क्या होता है? गलनांक का मतलब होता है आपका ये increasing order of the melting point, मतलब जिस पे धातुएं जल्दी पिघल जाती हैं तो किसका सबसे ज़्यादा आपका मेल्टिंग पॉइंट होता है, इसका बढ़ता क्रम आपको बताना है। तो आपको पता होना चाहिए कि सबसे जो एक लिक्विड मात्रा, लिक्विड रूप में जो धातु पाई जाती है वो केवल और केवल कौन सी है, मरकरी एच जी, जो कि हाईली सेंसिटिव है किसके प्रति, टेम्परेचर के प्रति। टेम्परेचर को तुरंत डिटेक्ट कर लेती है और तुरंत जल्दी क्या कर जाती है ये, इसका जो गलनांक होता है बहुत कम होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले मरकरी पर ही जाएंगे तो आप यहाँ पे देखो ये मरकरी है जिसका गलनांक सबसे कम होता है और ये आपकी मरकरी है। तो ऑप्शन बी और ऑप्शन डी इनको आप हटा सकते हैं। उसके बाद जैसे मरकरी यानी एच जी, अगर इनके क्रम में देखा जाए तो मरकरी के बाद आपका आता है आपका यहाँ पे लिखा हुआ है कॉपर, कॉपर के बाद लिखा आयरन, एल जी नहीं। अगर आप भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि लोहा जल्दी पिघलता है या एल्यूमिनियम जल्दी पिघलता है, अंदाज़ लगाइए जरा।
लोहा यानी एफ ई, ये जल्दी पिघलेगा, एल्यूमिनियम जल्दी पिघलेगा। सीधी सीधे हर कोई बता देगा कि एल्यूमिनियम क्या होगा, जल्दी पिघलेगा। तो मरकरी के बाद क्या आएगा आपका, एल्यूमिनियम आएगा, और एल्यूमिनियम के बाद आपका कॉपर, और कॉपर के बाद आयरन। तो ऑप्शन सी क्या है, करेक्ट हो जाएगा। तो जब भी आपके सामने क्वेश्चन ये समझ में ना आया करे कौन सा क्वेश्चन आपको टिक करना है, तो कोशिश किया करें आप कि जो जिस पर आप जल्दी जा सकते हैं, जिन ऑप्शंस को आप एलिमिनेट यानी कि हटा सकते हैं, उन पर आप ध्यान दें। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15 की ओर। क्वेश्चन नंबर 15 देखिएगा, हम लोग लगभग आधे क्वेश्चन को फिनिश कर चुके हैं। 15 नंबर क्वेश्चन आ गया है, क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा एक उदाहरण दैनिक जीवन में उदासीनीकरण का नहीं है। उदासीनीकरण का मतलब होता है न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। याद करो मैंने क्लास में आप लोगों को बताया था कि जब कोई एसिड यानी कोई अम्ल किसके साथ रिएक्ट करता है, बेस यानी कि क्षार के साथ रिएक्ट करता है, तो निर्माण करता है सॉल्ट का यानी कि नमक का। तो इस प्रकार की जो विक्रिया होती है इसको कहा जाता है न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, ठीक है। और न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन को हिंदी में बोलते हैं उदासीनीकरण। अब आपको देखना है कि किसका उदाहरण नहीं है। अम्लीयता के लिए मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का उपयोग, बिल्कुल सही है ये एग्जाम्पल, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। अक्सर जब क्या होता है पेट में एसिडिटी वगैरह बन जाती है तो हम इन चीज़ों का प्रयोग करके एसिड और बेस की रिएक्शन करा कर ही अपने पेट की एसिडिटी को सही करते हैं। तो ये उदासीनीकरण अभिक्रिया का उदाहरण है, ठीक है। तो ये तो सही हो जाएगा, लेकिन नहीं है पूछा, इस बात को ध्यान देना है। चींटी के काटने पर बेकिंग सोडा रगड़ना, जब चींटी काट लेती है और चींटी के जो हमको वो एक एसिड प्रोड्यूस करती है और उसके बाद हम बेकिंग सोडा यानी कि बेस आप उसमें मलते हैं, जिससे क्या होता है न्यूट्रलाइज होकर के उसके एसिड का जो इफेक्ट है वो भी खत्म हो जाता है। तो ये भी न्यूट्रलाइजेशन का एक उदाहरण है। मृदा का अनबुझे चूने द्वारा उपचार, यानी कि जो आपकी अम्लीय मिट्टी होती है, एसिडिक सॉइल होती है, जब उसको हम क्या कर सकते हैं, जो अनबुझा चूना होता है, चूना क्या करता है, एक बेस का काम करता है, तो उसके कारण से जो एसिडिक मिट्टी का जो नेचर, एसिडिक नेचर होता है उसको ख़त्म करने के लिए हम लोग अनबुझे चूने यानी बेस का प्रयोग करते हैं। तो ये भी क्या है, एक न्यूट्रलाइजेशन का उदाहरण है। तो आपका लास्ट ही बचा है कौन सा, आयरन पर जिंक की परत का जमना, जो कि आपका उदासीनीकरण का विक्रिया नहीं है, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ। देखिए क्वेश्चन नंबर 16 क्या है। किसी किसान ने अपने कृषि क्षेत्र जिसमें अंतःस्रा-, अंतःस्रावण दर उच्च है, फसल बोने का निश्चय किया। इस कृषि क्षेत्र के लिए आपकी राय में कौन सी फसल अधिक उपयुक्त होगी? अब यहाँ पे क्वेश्चन सुनो मेरी बात, क्या कह रहा है क्वेश्चन, देखिए इंग्लिश में। A farmer decided to sow a crop in his farmland with high percolation rate. देखो ध्यान से, हाई परकोलेशन रेट की बात हो रही है और इसको बोलते हैं अंतःस्रावण दर क्या है यहाँ पे, हाई है, मतलब कि जो आपका वाटर है, ठीक है, उसमें क्या होता है, एवोपरेशन ज़्यादा मात्रा में होता है। तो which crop according to you is better suited for this farmland. तो अब आप सीधा समझिए कि इ-, इनमें आपको ध्यान देखना है किसकी बात कर, करी जा रही है। देखो, अ, पहला ऑप्शन दिया गया आपके सामने कपास, दूसरा ऑप्शन दिया गया है चावल, और तीसरा दिया गया चना, और लास्ट ऑप्शन दिया गया है गेहूं। तो अब जब आपको क्या है, जो परसोलेशन जो रेट होता है, जब इसको आपको निकालना है तो इसका एक फॉर्मूला होता है, आपका पर्सनल रेट बराबर होता है, अ, amount of water, amount of Amount of water divided by जो आपका प्रिक्लोनेशन होता है वहाँ पे मिनिमम टाइम। तो ये चीज़ें ये आपको हो सकता है एग्जाम में ना पूछे, पीजीटी टीजीटी के जो एग्जाम होते हैं वहाँ पर आपसे पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर जब आप क्वेश्चन पूछा गया, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देखें तो मृदा से गुजरने वाला जो जल होता है, ठीक है, अंतःस्रावण के रूप में उसको कैसे देख सकते हैं कि विभिन्न प्रकार की जो मिट्टी होती है उनका जो अंतःस्रावण दर होता है, यानी कि जो आपका ये अंतःस्रावण, इसको इंग्लिश में कहा गया है आपका कौन, क्या कहा गया है, इसको बोलते हैं हाई प्रीक्लोशन जो रेट होता है, इनमें अलग अलग प्रकार का पाया जाता है। और स्पेशली जो बालू वाली मिट्टी होती है, कौन सी वाली मिट्टी होती है, बालू वाली मिट्टी होती है, उनमें सबसे ज़्यादा हाई पर्कुलेशन रेट पाया जाता है। और चिकनी मिट्टी, और जो चिकनी मिट्टी होती है इसमें जो आपका पर्कुलेशन रेट है वो सबसे कम पाया जाता है। यानी कि वाटर एब्जॉर्बेशन की बात हो रही है यहाँ पे, किसकी बात हो रही है, वाटर ऑब्जर्वेशन। पानी के जो सोखने की क्षमता होती है वो बालू मिट्टी में ज़्यादा होती है, चिकनी मिट्टी में क्या होती है, कम होती है। तो आप अगर ध्यान से देखेंगे यहाँ पे कॉटन यानी कपास, पैडी, ग्राम, वीट में से क्या आंसर होगा, कॉटन आपका सही आंसर होगा, क्योंकि कपास का जो पौधा होता है, कपास की जो खेती होती है उसको ज़्यादा अमाउंट में पानी की आवश्यकता होती है और जो मिट्टी ज़्यादा पानी एब्जॉर्ब करेगी वह कपास के लिए सबसे ज़्यादा उपयुक्त मानी जाएगी। <coughs> ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन क्या है हमारा, हम्म, नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? किसी हाथी में कोशिकाओं की संख्या किसी बंदर की कोशिकाओं की संख्या की तुलना में अधिक होती है। आपको पूछना है कौन सा सही नहीं है। तो डेफिनेटली जो आपका हाथी में जो सेल्स होंगी, हाथी का आकार इतना विशाल है तो बंदर का आकार कितना छोटा है, तो इसमें जो सेल्स की संख्या होगी डेफिनेटली क्या होगी, एलिफेंट में ज़्यादा होगी। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। आगे पढ़ेंगे, हाथी की कोशिकाओं का आकार बंदर की कोशिकाओं के आकार की तुलना में बड़ा होता है। पहली बात तो आप ध्यान रख लें, जो सेल्स होती हैं इनकी जो आकार होती है, देखो हो सकता है सेल्स की संख्या ज़्यादा हो, सेल्स की संख्या ज़्यादा हो, लेकिन आकार में आप ये नहीं कह सकते कि किसकी सेल्स बड़ी होती हैं किसकी सेल्स छोटी होती हैं। सेल्स ये क्या है, सबसे छोटी यूनिट है किसी भी जो लिविंग बॉडी होती है, सबसे छोटी यूनिट बेसिक यूनिट होती है, उसी को सेल यानी कोशिका कहा जाता है। तो इनके आकार को लेकर के आप ये डिस्क्राइब नहीं कर सकते कि बंदर की कोशिकाएँ बड़ी होती हैं या हाथी की कोशिकाएँ छोटी होती हैं, तो यानी ये स्टेटमेंट तो गलत है। हाथी की कोशिकाओं की आकृति बंदर की कोशिकाओं की आकृति से भिन्न होती है। अभी मैंने आपसे कहा कि सेल का जो स्ट्रक्चर होता है, क्योंकि सेल को दो भागों में बांटा गया है, या तो आपका एनिमल सेल होगा या तो आपका कौन सा सेल होगा, प्लांट सेल होगा। तो जो एनिमल सेल है और दूसरा आपका प्लांट सेल है, इनमें अलग अलग पाया जाता है, लेकिन जो सेल्स होती हैं उनका जो आकार होगा, इनकी जो आकृति होगी वो लगभग सेम होगी। एनिमल सेल, अब आपने देखा होगा कि हाथी भी एनिमल है, बंदर भी एनिमल है, तो इनकी जो कोशिकाओं की आकृति है भिन्न नहीं हो सकती है। तो आपके देख रहे हैं बी और सी दोनों ही ऑप्शन गलत है, ए वाला सही है तो ऑप्शन सी करेक्ट है। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एटीन पर, पढ़िए ध्यान से क्वेश्चन नंबर एटीन।
निम्नलिखित में से निम्नलिखित कथनों को पढ़िए, सही विकल्प का चयन करें। एक स्टेटमेंट दिया गया और इसका एक रीजन भी दिया गया। सेब, टमाटर, कीवी, खीर, आलू जैसे फसल और सब्जियों को खाने से पहले छीलना होता है। रीजन क्या है कि इन फलों और सब्जियों के छिलकों में रेशों की मात्रा अधिकतम पाई जाती है। रेशे, रेशे मतलब समझते हो, अमाउंट ऑफ फाइबर्स। अगर फाइबर्स ज़्यादा पाए जाए तो क्या इनको छीला जाएगा? अब यहाँ पे क्वेश्चन पढ़ेंगे। सेब, आप बताओ भैया, सेब कभी आप छील के खाते हैं? टमाटर कब आप छील के खाते हैं? ठीक है, अब इन दो से आगे हो सकता है आलू भी छीलते हो नहीं भी छीलते हो, वो बाद की बात है, लेकिन दो से हमें अंदाज़ा लग गया कि ये स्टेटमेंट गलत है कि इन्होंने कह दिया कि इनको छील कर ही खाना पड़ता है, सेब कौन छील के खाता है, तो स्टेटमेंट तो गलत है। अब देखो ए और आर दोनों सही हैं तो ये तो गलत हो गया, ए और आर दोनों सही ये भी गलत हो गया, ए सही है ये भी गलत हो गया, बचा आपका डी ऑप्शन। तो ए जहाँ पर आपका सही है वो ऑप्शन आपका गलत है, तो ए गलत है परंतु आर सही है। हाँ, इन जो आपके प्लांट्स होते हैं, ये आपके जो फ्रूट्स यहाँ पे या सब्जी लिखी, इनके ऊपर रेसे यानी फाइबर्स तो पाए जाते हैं, इनके ऊपर क्या होता है, खाल तो पाई जाती है, एप्पल के ऊपर भी खाल होती है, टमाटर के ऊपर भी हल्की खाल होती है, आलू के ऊपर भी होती है, तो ये सारी चीज़ें हैं। लेकिन आप ये कह सकते हैं कि रेसे तो पाए जाते हैं लेकिन इनको छील के खाना होता है, ये आपका स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19 पे और देखिए क्वेश्चन नंबर 19 क्या है, निम्नलिखित में से कौन सही है, मिलान के रूप में आपको उनको निरूपित करना है। देखो ध्यान से, जो आपकी मूसला मूल और अपस्थानिक मूल, पोप रूट, अवस्तंभ मूल, इतना सारा हिंदी लिखा हुआ है, आपको कंफ्यूज होना है, तुरंत इंग्लिश पे मूव करिए। क्या है इंग्लिश पे, देखिए ध्यान से। एक होती है, देखो रूट्स के बारे में बताया गया कौन टैप रूट है, कौन आपका एडवेंचरस रूट है, कौन आपका प्रॉप रूट है, कौन आपका स्टिल्ट रूट है। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि जो आपका टैप रूट किसका उदाहरण है, आपका जो गाजर है, ठीक है, जो गाजर है इसको टैप रूट का उदाहरण माना जाता है। तो आपका ए का क्या हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा। फिर आपका कौन सा आता है, एडवेंचरस रूट, जो कि आपका जो शकरकंद होता है, ये एडवेंचरस रूट का एग्जाम्पल है, तो यानी कि बी का फोर हो जाएगा। फिर आपका आता है कौन सा, प्रॉप रूट। प्रॉप रूट का एक अच्छा एग्जाम्पल बात करें तो जो बरगद का पेड़ होता है, जैसे आपने कभी बरगद का पेड़ ध्यान से देखा होगा, तो यहाँ पे इस प्रकार से ये जो होती हैं रूट्स यानी जड़ें पत्तियों से लटकती रहती है नीचे की ओर इस प्रकार से, तो ये आपका प्रॉप रूट का उदाहरण है, तो यानी कि सी का क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। फिर आपका एक ही बचा है शुगर केन। जैसे शुगर केन यानी कि गन्ना आपने देखा होगा, यहाँ पर इस प्रकार से उनके ब्लॉक्स बने होते हैं और यहीं पे छोटे-छोटे क्या होती है रूट्स इस प्रकार से निकली होती हैं गन्ने में, तो ये स्टिल्ट रूट इनको कहा जाता है, तो यानी डी का क्या हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, जब इतने सारी चीज़ें आपको सही पता ना हो तो आप जो आपको पता है उनको आप याद रख सकते हैं। जैसे आपका सबसे बड़ी एग्जाम्पल प्रॉप रूट का है, जो रूट यानी जो जड़ें ज़मीन के अंदर ना जा, ना, ना पाई जा करके पेड़ों से लटकती हैं उनको क्या कहा जाता है, प्रॉप रूट कहा जाता है। तो सी का वन, अब आपको देखो सी का वन किस किस में दिया है, आपका सी का वन सेकंड में दिया है, थर्ड में दिया है, तो यानी पहले दो तो कम से कम एलिमिनेट हो गए। उसके बाद सबसे एग्जाम्पल अच्छा होता है टैप रूट का, टैप रूट जो कि गाजर एक उसका उदाहरण है, कैरेट। तो यानी कि एक आपको सेकंड ऑप्शन पे मूव करना है, तो एक का सेकंड देखो केवल और केवल किसमें है, बी वाले में है, तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट। ये कौन सा 19 क्वेश्चन था जो आपका जो 30 नंबर का पूरा पेपर होता है science में, उसमें 20 नंबर का कंटेंट होता है, 10 नंबर का पैडागॉजी होता है। तो उस कंटेंट के लास्ट क्वेश्चन नंबर 20 पे चल रहे हैं हम लोग। क्या है, नीचे दिए गए कथन कौन में से कौन सा कथन सही नहीं है? पर अनुकूलन प्रतिवेश के साथ जीव का अस्थायी सामंजस्य होता है। छद्मावरण एक प्रकार का अनुकूलन है। शीत निष्क्रियता पर्यानुकूलन है। प्रतिवेश से अधिक समय तक सामंजस्य अनुकूलन होता है। मुझे जहाँ तक अनुमान है आप लोगों को कुछ भी समझ में नहीं आएगा, क्वेश्चन पूछ क्या रहा है। तो जब आपको हिंदी बिल्कुल समझ में ना आए तुरंत आपको इंग्लिश में मूव करना है। अब पढ़िए ध्यान से, which of the following statement is is incorrect. ऐसी आ, क्या लिखा हुआ है, acclimatization is temporary adjustment of organism to surrounding. अब यहाँ पे थोड़ा हिंदी पे आ जाइए। पर अनुकूलन प्रतिवेश मतलब कि जो जैसे अब ये जो आपका टुंड्रा प्रदेश में जो आपके जैसे पाए जाते हैं जीव जंतु, क्या वो अपने यहाँ पे सर्वाइव कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। तो हर प्रकार का जीव होता है, उनका अपना एक एनवायरनमेंट होता है, ठीक है। अब आगे पढ़ेंगे, दूसरा स्टेटमेंट क्या लिखा हुआ है, कॉमा फ्लेग। कॉमा फ्लेग को हिंदी में कहा जाता है क्या, छद्मावरण की प्रक्रिया एक अनुकूलन है कि मतलब जो आपके जीव जंतु है वो अपना रंग रूप बदल लेते हैं, किसके अनुसार, परिस्थिति के अनुसार, ठीक है। तो ये भी एक प्रकार का एडेप्टेशन है। जैसे गिरगिट रंग बदलता है अपना, ये भी क्योंकि वो बचना चाहता है अपने उन उन जानवरों से, जीव जंतुओं से जिनसे वो अपनी सुरक्षा करना चाहता है, तो ये भी एक प्रकार का आपका एडेप्टेशन है, ठीक है। अब इसमें गलत पूछा गया, हाइबरनेशन is acclimatisation. Acclimatisation का मतलब है पर्यावरण, पर्यावरण के अनुकूल। तो आगे पढ़ेंगे चौथा statement, long time adjustment to surroundings lead to adaptation. हाँ, जब जिस स्थान पर आप लंबे समय तक रहते हैं वहाँ की चीज़ों से आप एडजस्ट करना सीख जाते हैं। तो आप ये देख रहे थे पहला वाला भी सही था, दूसरा वाला भी सही था, चौथा वाला भी सही निकला। अब ये लिखा है हाइबरनेशन। हाइबरनेशन एक्चुअली में क्या होता है, हाइबरनेशन ये होता है कि जो बहुत सारे जीव जंतु रहते हैं जो कोल्ड ब्लडेड होते हैं, यानी कि जिनके अंदर ठंडा खून पाया जाता है, ये सर्दियों में क्या करते हैं, एक लंबी गहरी नींद में चले जाते हैं, ठीक है। तो जो कि एक प्रकार का अनुकूलन है, लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ है शीत निष्क्रियता इज एसिमिलेशन पूर्णतः एक अनुकूलन है, नहीं, ये गलत हो जाएगा आपका। तो ऑप्शन जो सी है ये करेक्ट है। तो इस क्वेश्चन में आपको ये ये देखना है कि कौन सा इनकरेक्ट है। तो आपको पहले जो तीन करेक्ट हैं जो आपको श्योरली श्योरली पता है, अब आप हो सकता है डी जो सी आपका सही हुआ इसमें आंसर, इसमें आपको कन्फ्यूजन हो रहा होगा, लेकिन इस बात का आपको ध्यान रखना कि जो पहला, दूसरा और चौथा, ये चारों स्टेटमेंट, ये तीनों स्टेटमेंट पूर्णतः सही है। तो इनकरेक्ट पूछा, एक ही आपका बचा है ये वाला, ठीक है दोस्तों। तो ये क्वेश्चन ट्वेंटी थे, ट्वेंटी पूरे कंटेंट वाले क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम बात करते हैं पैडागॉजी का ट्वेंटी नंबर, ट्वेंटी वन नंबर, यानी कि क्वेश्चन नंबर इक्कीस। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या पाठ्यचर्या रूपरेखा यानी according to the N C F two thousand five, निम्न में से किसके सिवाय सभी कथन विज्ञान को परिभाषित करते हैं? यानी कि according to the national curriculum framework two thousand five all the following define science except, मतलब आपको तीन ऑप्शन तो बिल्कुल तरीके से आप क्या क्या करेंगे, परिभाषित करेंगे, एक ऐसा ऑप्शन होगा जो नहीं करेगा। पढ़िए, विज्ञान एक सामाजिक उद्यम है, यानी कि science is a social endeavour, बिल्कुल सही है ये बात।
अगला क्या है, science is an expanding body of knowledge, कि science को धीरे धीरे डेवलप किया जा सकता है, यानी ये भी सही है। Science is objective and value neutral, ये गलत है, वस्तुनिष्ठ नहीं है science, science को समझना पड़ता है, ठीक है, और मूल्य रहित है, ये भी गलत है। चीज़, बहुत सारी चीज़ें हमको science से सीखने को मिलती हैं। तो एक स्टेटमेंट आपको साफ साफ दिख रहा है, विज्ञान सामाजिक परिवर्तन का एक साधन है, बिल्कुल सही बात है, ये भी सही, ये भी सही। आपसे पूछा किसके सिवा, यानी कौन सा स्टेटमेंट गलत है, ये वाला आपका स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22 की तरफ। कक्षा छः की एक अध्यापिका को पता चलता है कि उनकी कक्षा में कुछ छात्र पढ़ पाने में समर्थ नहीं हैं और इसीलिए वे विज्ञान की अवधारणाओं को अपनी समझ को अभिव्यक्त करने में असमर्थ हैं। तो अगर आप टीचर हैं तो आपको क्या करना चाहिए? चार स्टेटमेंट आपके सामने दिए गए हैं। क्या छात्रों को निर्देश देना चाहिए कि कैसे पढ़ें, कैसा पढ़-, कैसे पढ़ना है वह सीखें। दूसरा क्या है, अभिभावकों की को समस्या के बारे में सूचित करना चाहिए। अब ये बताओ कि जब कुछ छात्र पढ़-, पढ़ने में ही असमर्थ हैं, विज्ञान की अवधारणा को समझने में ही असमर्थ हैं, तो आप उनके टी-, जो आपके पेरेंट्स हैं उनको बताकर क्या ही कर लेंगे। तो ऑप्शन बी तो इनकरेक्ट है। कहानियों और विज्ञान के साहित्य का प्रयोग करना चाहिए, ये कुछ हद तक सही है, क्योंकि जो चीज़ें समझ में नहीं आ रही हैं, अक्सर आपने छोटे बच्चों की कहानियाँ देखी होंगी, जब उनको कोई science से रिलेटेड कोई आपको उसकी लॉजिक समझाना होता है तो उससे रिलेटेड वो क्या करते हैं, कोई स्टोरी जोड़ देते हैं, कहानी जोड़ देते हैं, और कहानी जोड़ने से पूरी उनको science समझ में आ जाती है। तो ये स्टेटमेंट आपका सही है, बकाया आपके फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ स्टेटमेंट गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23 है, पढ़िए ध्यान से क्या लिखा हुआ है। विद्यार्थियों के लिए विज्ञान के क्रियाकलापों की योजना बनाते हुए किसी शिक्षक को निम्न में से किन प्रश्नों पर ध्यान रखना चाहिए? क्या है वो क्रियाकलाप? पहला स्टेटमेंट पढ़ेंगे हम लोग। पाठ्य पुस्तक के प्रश्नों के उत्तर देने में मदद कर रहे हैं। अगर पाठ्य पुस्तक के प्रश्नों के उत्तर देने में मदद कर रहे हैं, केवल और केवल जो आपका जो जैसे आपने ये पाठ पढ़ा और इस पाठ को पढ़ने के बाद लास्ट में जो चार पांच एक्सरसाइज में क्वेश्चन दिए होते हैं उनको केवल आंसर दे पा रहे हैं, तो इन केवल इतना ही केवल मतलब होता है क्या जो हम एक्सपेरिमेंट्स करते हैं? जी नहीं। तो यानी कि ये अकेला मतलब नहीं होता है, ठीक है। आगे पढ़ें, सभी सांस्कृतिक पृष्ठभूमियों के विद्यार्थियों को आकर्षित कर रहे हैं। हाँ बिल्कुल सही है, क्योंकि जब आप जिस विद्यालय में पढ़ा रहे होंगे वहाँ पे डिफरेंट कल्चर के, डिफरेंट अलग अलग भांति भांति के, डिफरेंट डाइवर्सिटी के आपके बच्चे होंगे सामने, तो वहाँ पे समस्त सांस्कृतिक पृष्ठभूमियों को आपको शामिल करना है जिससे सभी लोग आपस में जुड़ाव महसूस करें, एकता महसूस करें। तो आपका बी स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। विज्ञान की संकल्पनाओं को लागू करने के अवसर प्रदान करने चाहिए, बिल्कुल सही बात है। रचनात्मक मूल्यांकन में अच्छा प्रदर्शन करने पर विद्यार्थी की सहायता कर रहे हैं। रचनात्मक मूल्यांकन यानी कि जो help student perform the well formative assessment, तो फॉर्मेटिव असेसमेंट क्या बन रहा है उससे मतलब नहीं है। मेन चीज़ आपको ये देखनी है कि students from all cultural background इन चीज़ को शामिल करना है। साथ ही साथ में provide an opportunity to apply science concept, कि जो चीज़ आप उनको समझा रहे हैं कि उनमें science कॉन्सेप्ट अप्लाई हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। तो बी और सी ऑप्शन आपके बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। बढ़ते हैं जो आपका क्वेश्चन नंबर 23, अब क्वेश्चन नंबर 24।
माध्यमिक विद्यालयों के विद्यार्थियों के लिए निम्न में से कौन सा प्रश्न अनुसंधेय है? अनुसंधेय का मतलब क्या होता है, ध्यान रखिएगा, इन्वेस्टिगेबल, जिस पर इन्वेस्टिगेशन की जा सकती है for middle class, middle school students. ठीक है, पहला क्या है, मूंग दाल में प्रोटीन उच्च क्यों होती है? मतलब कि आपसे यहाँ पे प्रश्न का नेचर पूछा गया है कि आप अगर बच्चे से कोई प्रश्न पूछते हैं तो इस प्रश्न से बच्चे क्या उसको उसको इन्वेस्टिगेट कर पा रहे हैं, उनके बारे में ऐसी समझ विकसित कर पा रहे हैं जिससे वो क्या करें, घर पर जा करके उन चीज़ों की समझ को ढूंढें कि समझना है उनको, इन्वेस्ट उनके बारे में खोज करना है। खोजक प्रश्न की यहाँ पे बात हो रही है, तो कौन सा प्रश्न इसके अंतर्गत आएगा? मूंग दाल में प्रोटीन उच्च क्यों होता है? अगला क्या है, हम उम्र के साथ कमज़ोर क्यों हो जाते हैं? भोज्य पदार्थों के दिए गए नमूनों में से स्टार्च किसमें है? किस प्रकार के भोजन का उपभोग एक तनाव मुक्त जीवन देता है? तो आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, बट चारों आपको हो सकता सही लग रहा हो, लेकिन इन्वेस्टिगेशन की बात हो रही है, मतलब उनमें एक्सपेरिमेंट करके आपको खोज करके लाना है। तो आपको मान लो कोई नमूने दे दिए गए, उनमें स्टार्च किसमें है, तो ये आप इन्वेस्टिगेशन के द्वारा ही पता कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे? तो ऑप्शन सी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25 की तरफ। क्या है क्वेश्चन नंबर 25? नीचे दिए गए कथनों को पढ़िए। लकड़ी का कुंदा जल पर तैरता है, लकड़ी का घनत्व जल से कम है। तो आपको बताना है कौन सा कथन सही है। बिल्कुल सही है, जैसे आपका ये पानी भरा हुआ है, यहाँ पे आपने कोई लकड़ी का ब्लॉक डाल दिया जो कि पानी में तैर रहा है, तो डेफिनेटली कोई चीज़ पानी में कब तैरती है, जब उसकी जो डेंसिटी है, उसका जो घनत्व है उस द्रव से, उस लिक्विड के घनत्व से क्या हो, कम होते हैं। यानी ए भी सही है और उसके पीछे जो निष्कर्ष निकला है वो भी सही है। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26 की तरफ। ये बढ़िया क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा, आपको यहाँ पे बहुत सारी चीज़ों को समझना पड़ेगा। कॉलम के विज्ञान शिक्षण अविनाश के नाम को कॉलेज कॉलम में से ही सही वर्णन का मिलान करना है आपको। ठीक है, शिक्षात्मक स्पष्टीकरण इनमें से कौन सा होगा, क्रियात्मक स्पष्टीकरण कौन सा होगा, निर्देशित जांच कौन सा होगा, खुली जांच क्या होगा। तो पहले हमको स्टेटमेंट को पढ़ना पड़ेगा। क्या स्टेटमेंट? विद्यार्थी शिक्षक के साथ एक परिघटना की खोज करते हैं जो जो उन्हें वांछित संप्रत्यय की ओर ले जाती है। वांछित संप्रत्यय का मतलब होता है जो वो पता करना चाहते हैं। जैसे कि students explore a phenomenon with the teacher leading them towards the desired concept and explanation. ठीक है, दूसरा देखें यहाँ पे किसकी बात हो रही है, विज्ञान के संप्रत्यों का शिक्षक द्वारा प्रस्तुतिकरण और व्याख्या, तब पश्चात निर्देशन या प्रदर्शन। यानी कि पहले उस टीचर क्या करता है, बता रहा है चीज़ों को, ठीक है, उसके बाद वो निर्देशन दे रहा है। आगे पढ़ेंगे क्या है, स्वनिर्मित विधियों का उपयोग करते हुए विद्यार्थियों द्वारा मुक्त अन्वेषण शिक्षक प्रोत्साहित करते हैं लेकिन आदेश नहीं देते। ठीक है, अगला क्या है, संप्रत्यों का शिक्षक द्वारा प्रस्तुतिकरण और समझना, तब पश्चात संप्रत्यय आधारित क्रियाकलाप का विद्यार्थी द्वारा संपन्न किया जाना।
अब यहाँ पे इतने सारे जब आपने ऑप्शन देख लिए तो ज़रा ध्यान से देखो कि एक्टिविटी किसमें हो रही है, क्रियाकलाप, ये ध्यान से देखो यहाँ पे क्रियाकलाप की बात हो रही है, और क्रियाकलाप की बात जब हो रही है तो यहाँ पे देखो क्रियात्मक कोई स्पष्टीकरण है, ये है आपका ऑप्शन बी। तो यानी बी की मैचिंग किससे हो रही है, फोर से हो रही है। अब ऑप्शन देखो बी का फोर किस किसमें है, तो इसमें बी का थर्ड है यानी ये वाला गलत, बी का फर्स्ट है ये वाला गलत। आपके पास ऑप्शन ये वाले दो हैं आपके सामने, ठीक है, बी और सी में से आपको देखना कौन है। तो जब आपको एक पता चल गया तो अगला देखिए, अगला आपका क्या हो सकता है। यहाँ पे शिक्षात्मक स्पष्टीकरण की बात हो रही थी, किसकी बात हो रही थी, शिक्षात्मक, मतलब पहले के टीचर क्या करेगा, उनकी प्रस्तुति देगा और उनको अच्छे से व्याख्या करके समझाएगा, उसके बाद उसके बाद आपका प्रदर्शन करेगा। तो विज्ञान के संप्रत्यों का शिक्षक द्वारा प्रस्तुतिकरण और व्याख्या, तब पश्चात निर्देशन या प्रदर्शन। तो शिक्षात्मक स्पष्टीकरण यानी ए का सेकंड, ए का सेकंड किसमें मिल रहा है, ये वाले में, तो ए का सेकंड हो गया, बी का फोर, सी का वन, डी का थर्ड। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 27 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 27 क्या है, किसी विद्यालय के कक्षा आठ के विद्यार्थियों में यह पाया गया कि वे विश्वास करते हैं कि धातुएँ कठोर, ठोस और ध्वनिक होती हैं। इस कक्षा के शिक्षक के लिए सबसे उपयुक्त शैक्षणिक सलाह क्या होगी? क्वेश्चन क्या कह रहा है, पहले क्वेश्चन समझिए, क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे। क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि किसी विद्यालय कक्षा आठ के विद्यार्थियों में यह पाया गया कि वो विश्वास करते हैं कि धातुएँ कठोर, ठोस और ध्वनिक होती हैं, मतलब साउंड निकलती है। तो इस कक्षा के शिक्षक के लिए सबसे उपयुक्त शैक्षणिक सलाह क्या होगी जो आप देना चाहते हैं? पढ़िए चार स्टेटमेंट। किसी संकल्पना का परिचय देते हुए विशिष्ट एवं अविशिष्ट दोनों प्रकार के उदाहरण देने चाहिए। धातुएँ और धातुओं में विस्तृत तुलना को सम्मिलित करें कि आप मेटल और नॉन मेटल के बारे में अभी बात ना करें तो ज़्यादा बेटर है। आघात, वर्धिता और तन्यता, ये आप गुणों की बात कर रहे हैं तो इस पर भी नहीं जाना है। कठोर, ठोस धातु, अधातुओं से कोई मतलब है ही नहीं यहाँ पे। कि यहाँ पे एक आगे जो चीज़ आप बच्चे को सिखाना चाहते हैं तो उससे रिलेट होकर के क्या चीज़ पॉसिबल है और क्या चीज़ पॉसिबल नहीं है, यानी कि विशिष्ट और अविशिष्ट, यानी कि टाइपिकल और नॉन टाइपिकल दोनों ही प्रकार के एग्जाम्पल देने चाहिए वाइन इंट्रोड्यूसिंग अ कॉन्सेप्ट। जब आप कॉन्सेप्ट को इंट्रोड्यूस कर रहे हो तो हम यही सलाह देंगे। ऑप्शन ए करेक्ट है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, अगले पर क्वेश्चन नंबर कौन सा है, 28। बस थोड़ा और बचा है, दो क्वेश्चन और है हमारे पास। विद्यार्थियों की अपसारी सोच का मूल्यांकन करने के लिए निम्न में से कौन से प्रश्न में सबसे अधिक क्षमता है? खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल में विभेदन कीजिए। आपको क्या करना है, अपसारी, अपसारी सोच की बात हो रही है, क्रिएटिव थिंकिंग, तुरंत चला जाना है कहाँ पे, क्रिएटिव थिंकिंग, ठीक है। ये आगे देखिए डाइवर्सी, डाइवर्सिव थिंकिंग, मतलब चीज़ों को अलग अलग तरीके से सोचना है, ठीक है। क्या है, खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल में विभेदन, यानी कि डिफरेंस आपको सिंपल सा बताना है। अगला क्या है, यानी कि अंतर बता करके आप कौन सा उसमें क्रिएटिविटी लाएंगे, कोई नहीं। निम्न जीवों में से एक खाद्य श्रृंखला का विकास कीजिए, मेढक, खास, बीज, बाज, टिड्डा, ये भी कोई क्रिएटिविटी की बात नहीं हो रही है।
कोई खाद्य श्रृंखला सर्वदा एक उत्पादक से ही क्यों शुरू होती है? ये कुछ हद तक हो सकता है, लेकिन डी ऑप्शन भी पहले पढ़ना पड़ेगा। विचार विमर्श कीजिए कि यदि सभी हिरण लुप्त हो जाएं, उन्हें संभावित पर्यावरणीय परिणाम क्या होंगे। ये इसमें क्या थिंकिंग स्किल को आगे डेवलप सबसे ज़्यादा कर रहा है, ठीक है। चीज़ों को अलग अलग प्रकार से सोचने के लिए आपको दिमाग पर जोर डालेगा, तो ऑप्शन जो डी हो जाएगा ये करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 29 पे चलेंगे हम लोग। भारत जैसे देश में पाठ्य पुस्तकों का विकास करने के लिए निम्न में से कौन सा अनुमोदित मार्गदर्शक कारक है? क्या है देखना है आपको ध्यान से। स्पष्टीकरण हेतु उदाहरण केवल मध्यम वर्गीय आय के समूहों के, ये देखो तुरंत उन्होंने क्या कर दिया, भेदभाव की बात कर दी, मध्यम वर्गीय आय, इनकम सोर्स, अरे तुरंत हटाओ इसको। समतुल्यता और समता के लिए संपूर्ण देश में एक ही पाठ्य पुस्तक होनी चाहिए, जी नहीं। अब आपने पता है कि हमारी जो इंडिया, हमारा जो इंडिया है उसमें इतनी सारी डाइवर्सिटीज़ हैं, अलग-अलग कल्चर के लोग रहते हैं, तो एक ही पुस्तक कैसे काम करती है? एक ही ना तो एक भाषा काम करती है, ना ही कोई एक पुस्तक काम करेगी, तो बी वाला भी ऑप्शन हमारा इनकरेक्ट हो जाएगा। तीसरे पे बात करते हैं, यह सदा मस्तिष्क में रखना चाहिए कि पाठ्य पुस्तकें मौलिक रूप से शिक्षकों के उपयोग के लिए हैं, शिक्षकों के उपयोग के लिए नहीं है, बच्चों के उपयोग के लिए हैं। विज्ञान की संकल्पनाएं समय के साथ कैसे विकसित होती हैं, इसकी सराहना करने के लिए शिक्षार्थियों को अवसर मिलने चाहिए कि बच्चे अपने बच्चे उन्हें जो आपके समझा रहे हैं उनको एक्सप्लेन कर सकें। तो ऑप्शन जो डी है हमारा करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते हैं जो आपका इस पेपर का लास्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी है, क्या है? एक विद्यार्थी उद्यान भ्रमण के बारे में एक प्रतिवेदन लिखती है। प्रतिवेदन का मतलब होता है रिपोर्ट, ठीक है। A student prepared a report about the garden visit in which she writes, क्या लिखती है? I noticed most of the plants and trees were without flowers and fruits. अधिकतर जो पेड़ और पौधे हैं वो बिना फल और बिना फूलों के हैं। This may be due to hot summers and no rain for last two three months. दो तीन महीनों से बारिश नहीं हुई है, गर्मी पड़ रही है। Which of the following process of science are involve in this report? किस प्रकार की science इसमें दी गई? ऑब्जर्विंग है, हाइपोथेसिसिंग है, प्रेडिक्टिंग है या एस्टिमेटिंग है, ये आपको बताना है। तो यहाँ पे क्या कर रही है जो छात्रा है, उसने पहले तो क्या किया, पूरा जब जिस गार्डन में वो गई है वहाँ पे उसने पूरा अवलोकन किया होगा कि नहीं किया होगा, वहाँ की चीज़ों को देखा, तभी तो उसने रिपोर्ट तैयार की है। तो यानी अवलोकन तो है। अब ए ए देखो किसमें है, ए इसमें भी है, ए इसमें भी है, तो यानी ये ऑप्शन तो दोनों गलत हो गए। अब आगे पढ़ेंगे, परिकल्पना करना। परिकल्पना का मतलब हाइपोथेसाइजिंग, चीज़ों को बता रही है कि बेहद गर्मी और बारिश नहीं होने के कारण ऐसा हो सकता है, तो वो एक परिकल्पना भी बना रही है, तो यानी बी स्टेटमेंट भी सही है, तो ऑप्शन जो ए है हमारा वो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो ये दोस्तों हमारे पूरे क्वेश्चन थे तीस जो हमने बिल्कुल यहाँ पे देखे, जो आपके इक्कीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस का पेपर हुआ था उसमें ये पूछे गए थे। आई थिंक आप लोग को बहुत सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। तो अब हमारी जो अगली वीडियो आएगी उसमें हम लोग जो अगला पेपर हुआ था उसके सारे science के क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो ये चीज़ बिल्कुल आप अपने दोस्तों को शेयर कीजिए और बिल्कुल आप हमारे साथ जुड़े रहिए। हम आपको ऐसे ही बहुत सारी अच्छी अच्छी अपडेट्स आपको देते रहेंगे और आपकी तैयारी को बेहतर बनाएंगे। Thank you.